कार्यक शेत्र में संगर्शकी स्थिती भाग्य से होगी लाभकी प्राप्ति भूत काल सीखने के लिए होता है वर्तमान काल जीवन व्यतित करने के लिए होता है और बहुश्य काल जीवन बनाने के लिए होता है ये बात कुम्ब राशी के जातों ने इस मेने मुख्य रूप स आत्यन्त बुद्धिमान लोगों के राशी के रूप में कुमब राशी की विशेश पहचान है राशी स्वामी शनी देव राशी में विराजबान होने के कारण आपके लिए अत्यन्त सकारात्मक काल निर्मान हुआ है नमस्कार मैं आईश्टो गुरुमा डॉक्टर जोती जोशी आप सभी जोतिश प्रेमियों का हार्तिक स्वागत करती हूँ हम अक्टूबर दोजार चोवीस महने के राशी भविश्य को समझ रहे हैं उसमें आज हम कुम्बर राशी के जातकों के लिए ये महना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वारतालाप करेंगे विभिन्न दुरुष्टि कोन से इस महने के ग्रहस्तिति काम शास्त्रोप्त विश्लेशन करने वाले है साथ ही वीडियो के अंतबे में आपको इस महने करने वाला विशेश उपाई भी बताने वाली हूँ इसलिए वीडियो को अंतब देखना न भूले एक और महतो पुरुणा बात है कि हम विभिन्न दुरुष्टियों से ये महना आपके लिए कैसा रहेगा बड़े विस्तार से बताते हैं उस सनुसार इस मैने आपका अनुभोग क्या रहा ये आप हमें कमेंट दौरा हम तक पहुचा सकते हैं ताकि हमारे इस मार्गदर्शन का आपको लाभ हो रहा है ये बात हम तक पहुच सके हैं व्यक्तित्व की दुरुष्टी से जवं विचार करते हैं तो राशी स्वामी की स्थीती महतो पूर्ण होती है कुम्ब राशी के स्वामी शनिदेव राशी में ही विराज़बान है जो अत्यन्द शुबस्थीति कहीजा सकती है कुम्ब जातक अपने बुद्धी के बल पर योजना के अनुसार जीवन में तीत करते हैं भूत काल की सभी चीजों के अनुभव वे अपने पास संजो कर रखते हैं उससे वर्तमान में किस प्रकार प्रसन्नता से रहा जाए इसका विचार करते हुए बविश्य पर भी उनका ध्यान होता है राशी स्वामी राशी में वह भी मूल त्रिकोन राशी में ये अत्यनत शुभबात कहीं जा सकती है साड़े साती का ये दूसरा चरण है लेकिन वह कुम्भ राशी के लिए लाभकारी रहने वाला है क्योंकि यहाँ पर शनी देव ने शशर आजयोग निर्बान किया है जो पंच महापुरुष योगों में से अत्यनत बड़ा आजयोग माना जाता है जिस कारण इस काल में आपका व्यक्तित्व अत्तिन्त सम्रुद्ध संपन्नव प्रगल्व होने वाला है इस काल का सदुपयोग करे दहन परिवारवानी की दूसरी से विचार करे तो कुम्भ राशी के धनस्तान में राहु ग्रह का गोचर सुरू है राहु बले ही आपके राशी स्वामी का मित्र हो लेकिन विगटन करना ये उसका मुख्य कारकत्व है ग्रह अपने कारकत्व को कभी नहीं छोड़ता जिस कारण परिवार स्थान में विराजमान राहु कई बार परिवार में विवाद मिर्बान करता है विगटन करना एकता नश्ठ करना इस दुरूष्टी से प्रेतनशील रहता है दूसरी बात है कि धनस्तान के राहु को पैसों से भले ही बड़ी आटेच्मेंट हो लेकिन वह धनसंचे में बाधा भी निर्मान करता है वाणी में उगरता आती है बहुर शब्दों के द्वारा बाहर भी पड़ती है इसलिए इस काल में अपना अपने परिवार का उच्चित ध्यान रखे ये सलह दी जाती है पराक्रमें उम परिश्रम की दुरूष्टी से विचार करे तो आपके तुरूतिये के तुरूतिये स्तान में विराजबान है जो अत्यन्त शुभस्तिती कही जा सकती है जिस कारण आपके तुरूतिये इस काल में प्रबल हुए है कुम्ब राशी के लिए तुरूतिये मंगल दे होते है लेकिन वे शत्रू ग्रह की राशी में भी है, जिस कारण आप इस काल में बड़ा परिश्रम करने वाले हैं, साथ ही मित्रों से पडोसियों से आपको परिशानी हो सकती है, उस दुरुष्टी से अत्यन्त सावधान रहना चाहिए हैं, वास्तो वाहन भुमी सुकशान्ती की द परिश्थिती में भी कम बोलकर शांती से परिश्थिती का सामना करने का सामर्थ आप में होता है, दनस्तान या परिवार्स्तान का राहु यदि विगटन करता है, तो आप भी अपने बुद्धी से, कौशल से, घर का वातावरन प्रसन्न रखते हैं, जो इस काल में आपके लिए अत्यनत उपयोगी रहेगा, वास्तु के शुभयोग आपके लिए निर्मान होंगे, वाहन के योग भी है, उनका पूरा लाब उठाइए, शिक्षा संतती प्रणे की दुष्टी से विचार करें, तो कुम्भ जातकों के लिए ये काल सकारात्मक कहा जा सकता है, ये काल सफलता का रहेगा, ऐसा हम कह सकते हैं, पड़ाही में होने वाली प्रगती दीर्ककालीन लाभकारी होती है, इस बात को मुख्य रूप से धान में लेते हुए, इस काल का सदुपयोग करें, स्वास्त कर्ज प्रतिस्पर्दी, शत्रों की दुष्टी से विचार करें तो इस काल में कुम्ब जातकों का स्वास्त सामानने रूप से अच्छा रहेगा, अर्थात छोटे बड़े प्रेश्टा मनुष्य जीवन को लागू रहते हैं, जिने कर्जे के आवशकता है, उन्हें वह प्राप्त होगा, लेकिन अत्यनत आवशक होने पर ही कर्ज का कही रख कर भूल जाने की संभावना है, इसलिए महत्वपुर्न दस्तावेजो का उचीत ध्यान रखने की सलाह आपको दी जाती है, नोक्रियों व्यावसाय की दुष्टी से विचार करें, तो कुम्ब जातकों के लिए ये काल बड़े संगर्ष्य का कहा जा सकता है, नोक् में आपने जो निर्णे लिया है, उसमें अपेक्षित सफलता न मिलना, उसमें विलंब होना ऐसे छोटे बड़े संगर्ष्य सुरू रहेंगे, लेकिन उसमें भी एक बात है, कि मेहने के अंत में जब आप अकौन देखेंगे, तो आपको लाभ दिखाई देगा, क्या आप अपना भविश्य देखना चाहते है, कहीं और जाने की जरूरत नहीं, आप खुद देखिए, आपका मुलांक भाग्यांक मित्रांक, शुभवर्ष, शुभदीन, शुभग रह, अशुभग रह, मित्र राशी, मित्र लगन, शुभर अतना भाग्य रतना, शुभदेवता शुभदातू, शुभर अंग और शुभद इशा क्या होगी, जी हाँ, आप ये सब देख सकते हैं, समझ सकते हैं, एक दिन की वर्क्शॉप में, फीस मात्र पान सो रुपे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गूगल फॉर्म भरे, और हमें अपना नाम जन्मती थी, जन्म का समय और जन्मस्थान बताएं, हम आपको आपका राशी फल ओनलाइन भेजेंगे, आपकी लगन कुंडली, राशी कुंडली, नौमाउश कुंडली, सामान्य भविश्यवानी, वार्शिक भविश्यवानी, सभी सामिलोगी, वर्क्शॉप में अपना भविश्य खुद जन्म लेने वाले प्रत्यक व्यक्ति को लक्ष प्राप्त करने के लिए किसी न किसी प्रकार की कठिनाई और संगर्श का सामना करना पड़ता है, इसलिए हर कोई सोचता है, हमें एक बार अपनी जन्म कुंडली देखती चाहिए, अगर आप यही सोच रहे हैं, तो हम इसमे देखना सिखाएंगे, धर्नेवाद शुभम भवतु, भाग्ययों शुभसंकेत की दुरूष्टी से विचार करें, तो कुम्ब जातकों के लिए ये महिना कई शुभसंकेतों से परिपूर्ण भरा है, उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो, आपके भाग्येश, भाग्य शुभसंकेत है, इसके अलावा केंद्रस्तान में गुरू जैसा अत्यन्द शुभग्रह विराजबान होना यह भी बड़ा शुभसंकेत है, ऐसे कई शुभसंकेत इस मैंने आपके लिए निर्बान हुए है, उनसे आपको शुभपरिणा प्राप्त होने वाले है, इस काल क का सदुपयोग करें, कर्म की दुरुष्टी से विचार करें, तो कुम्म राशी के लिए मंगल देव की स्तिति महत्व पुरुना होती है, क्योंकि वे आपके कर्मेश है, कर्म अधिपती जब पंचम स्तान में होता है, तब आपके पिता जी के जीवन में कई बार संगर्ष निर्मान होता है, उन्हें विभिन्न कार्णों से संगर्ष का सामना करना पड़ता है, ऐसे काल में उनके स्वास्त का द्यान रखना पड़ता है, या उनके व्यावसाय में नुकसान होने की संभावना रहती है, इसलिए उस दुरुष्टी से उच्चित द्यान रखना आप के लिए अत्यनत आवश्यक रहेगा आप अच्छा परिश्रम करेंगे उससे आपको पविश्य में अच्छे फल प्राप्त होंगे लाभ की दुरुष्टी से विचार करें तो कुम्ब जातकों के लिए इस काल में विभन पद्दतियों से लाभयोग निर्बान होने अर्थात पूरानि वास्तू से से व्यासाइ से नोकरी से आपको अर्थलाभ प्राप्त हो सकता है संग्शिप में यह महिना बड़ा लाव कारी रहेगा लाह घक हे कि इस काल का पूरा उपयोग करें ताकि हाद्दिक लाभ क्राप्त हो प्रकार खर्च करते हैं कुम्बजा तक कभी भी अकारण खर्च नहीं करते और जहां पर खर्च करना आवश्यक है उसे टालते भी नहीं है वहां आपकी बुद्धिमत्ता है वहां आपका कौशल्य है जो प्राकृतिक रूप से आपको मिला है अर्थात उसे विकसित करना अर्थात दीन के बाद रात और रात के बाद दीन ये प्रकृतिका चक्र है ये चक्र मनुष्य जीवन पर लागू होता है फल सुरूप हर दीन हर किसी के लिए एक जैसा या समान नहीं होता कुछ दिन शुभ कुछ अशुभ या तनाव पुर्ण होते है इस दिरुष्ठी स कुम्भ राशी के लिए 6, 15 और 23 ये दिन शुभ रहेंगे साथ ही 3, 13 और 21 ये दिन अशुप तनाव पुर्ण तथा संगर्ष से भरे रहेंगे इसी को द्यान में रखते हुए आपको इस महें ने कार्यों की योजना बनानी चाहिए उपायों की दुरुष्ठी से विचार करें तो जोतिश में अत्यंत छोटे-छोटे लेकिन बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए है अशुबची जोके अशुबता कम करने की शुबची जोकी शुबता बढ़ाने का उनमें सामर्थ होता है उस अनुसार कारण इस काल में छोटे-छोटे उपाय कर हम देवी माता का अशिर्वात प्राप्त कर सकते हैं उस अनुसार कुंबर राशी के जातकों ने नव रात्री के नव दिनों में दुर्गा सब्तशति का पाठ करना चाहिए इस उपाय के शुबह परिणाम प्राप्त होंगे इसल पर अपलोड किये हैं लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए आपके राशी का वीडियो आपने देखा दोस्तों को रिस्तेदारों को उनके राशी का वीडियो शेयर कीजिए कमेंट सेक्शन में हरहर जोतिश घरगर जोतिश लिखना ना भूले धन्यवाद शुभम भवतु जोतिश का अध्यहन तता शास्त्र की शास्त्रिय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबे प्रकाशित हो चुकिये हैं उनका अवश्य लाभ लीजिए प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब दी चैनल और हां बेल आइकोन दबाना ना भुले धन्यवाद